नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes में। दोस्तों आज हम करेंगे इस वीडियो में हरियाणा का इतिहास महाभारत काल के समय में, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न, पुरु वंश की राजधानी थी, तो पुरु वंश की राजधानी क्या थी? हस्तिनापुर, ठीक है। Option number A is right answer. Puru वंश की राजधानी हस्तिनापुर थी। नेक्स्ट, महाभारत तथा वामन पुराण में हरियाणा को कहा गया है, तो महाभारत और वामन पुराण में हरियाणा को क्या कहा गया है? तो ये कहा गया है धरती का युद्ध स्थल। Option number C is right answer. Next प्रश्न नंबर थ्री, कुरु वंश की राजधानी थी, तो कुरु वंश की क्या राजधानी थी? तो कुरु वंश की राजधानी दोस्तों इंद्रप्रस्थ थी, ठीक है, Indraprastha. Option number B is right answer. Next प्रश्न नंबर फोर, हरियाणा का वह स्थान जहां इतिहास प्रसिद्ध महाभारत का युद्ध लड़ा गया, तो महाभारत का युद्ध कहाँ पर लड़ा गया था? ये कुरुक्षेत्र में लड़ा गया था, ठीक है। ये प्रश्न आ चुका है, भले ही आपको इजी लगे। नेक्स्ट प्रश्न, मनु के पुत्र शर्याति के राज्य की राजधानी क्या थी? मनु के दो पुत्रों का संबंध हरियाणा से था, ठीक है, शर्याति उनमें से एक है, उन दोनों में से। तो मनु के पुत्र जो शर्याति है उसकी राजधानी क्या थी? शर्याति की राजधानी दोस्तों नारनौल थी, ठीक है। पाँच का ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सा शासक पुरु वंश से संबंधित है? तो पुरु वंश से संबंध दोस्तों किसका है? उपयुक्त सभी का, ठीक है, इन सब का, ठीक है, इन सब का क्या है? पुरु वंश से संबंध है। वो option number D is right answer. Next प्रश्न नंबर सेवन, पणियों अथवा व्यापारियों के नाम पर हरियाणा के किस स्थान का नामकरण हुआ माना जाता है? तो यह है ऑप्शन नंबर ए, पानीपत, ठीक है। पणी, पणी किसको बोलते थे? जो दूर दूर तक व्यापार करते थे उनको पणी बोलते थे महाभारत काल में, ठीक है। तो व्यापारियों को महाभारत काल में पणी बोलते थे, तो इसलिए पानीपत ही उसी से नाम इसका पड़ा है। आगे आते हैं नंबर एट पर, कुरुक्षेत्र के प्रथम युद्ध के नाम से प्रसिद्ध युद्ध है। तो कुरुक्षेत्र का जो प्रथम युद्ध, यानी कि जो कुरुक्षेत्र में महाभारत का जो युद्ध हुआ था उससे भी पहले एक क्या है दोस्तों युद्ध हुआ था, वो किन के बीच हुआ था? तो वो किन के बीच हुआ था? ये था कौरवों व गांधारों के बीच में। गांधार आज का जो हमारा पाकिस्तान अफगानिस्तान का एरिया है वो गांधार एरिया में पड़ता है। Option number B is right answer. Manu Vaivasvata के कौन से दो पुत्रों का संबंध हरियाणा से स्थापित किया जाता है? तो मनु के कौन से दो पुत्र थे जिनका संबंध हरियाणा से था? तो ये था सुद्युम्न और Sharyati. Option number C is right answer, ठीक है, नाइन का ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट प्रश्न, काले चमकीले चित्रित मृदभांड कौन से काल की संस्कृति के प्रतीक हैं? तो काले और चमकीले मृदभांड दोस्तों कौन सी सभ्यता में पाए जाते थे? यह है वैदिक सभ्यता में, ठीक है। Option number A is right answer. Next प्रश्न, महाभारत का युद्ध डैश के दौरान लड़ा गया, तो किस युग में, कौन से समय में महाभारत का युद्ध लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था 900 ईसा पूर्व, ठीक है, 900 ईसा पूर्व। बहुत जगह आपको ये एक्यूरेट जो इसका आंसर वो है 950 ईसा पूर्व, लेकिन ये HSSC के पेपर में आ चुका है प्रश्न और HSSC ने इसका 900 ईसा पूर्व ही सही आंसर माना है, लेकिन एक्यूरेट इसका 950 है। अगर कहीं पर 950 भी मिल जाए तो आपको 950 भी कर देना आंसर। नेक्स्ट प्रश्न, महाभारत काल में शताब्दियों पूर्व हुए आर्यवंशी कुरुओं ने इस प्रदेश में किस युग का प्रारंभ किया था? तो महाभारत काल में से भी पूर्व जो आर्यवंशी थे कुरुओं के, उन्होंने कौन से युग का प्रारंभ किया था दोस्तों? तो ये किया था इन्होंने कृषि युग का, ठीक है। Option number C is right answer, बारह का है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट प्रश्न, ऋग्वेद के बहुत सारे परिच्छेदों में बताया गया है शब्द अगण्य, जिसे मारा न जा सके, यानी कि अगण्य का मतलब है जिसे मारा न जा सके, तो किस पर लागू होता है? तो ये होता है दोस्तों गाय पर, ठीक है, गाय को ऐसा माना गया है जिसे मारा न जा सके। नेक्स्ट प्रश्न, महाभारत काल में राजा डैश द्वारा करनाल शहर की स्थापना की गई थी। तो महाभारत काल में करनाल की रचना, ठीक है, किसने की थी? कर्ण ने की थी। कर्ण के नाम पर करनाल का नाम रखा, वहां पर कर्ण का टीला भी है आज के समय में। नेक्स्ट, भगवान कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश कहाँ दिया था? तो कहाँ पर दिया था गीता का उपदेश? ये भी आपको बिल्कुल आसान सा है, लेकिन ये भी आ चुका है कुरुक्षेत्र में, ठीक है, B, option number B is right answer. Next, Haryana का डैश महाकाव्य में उल्लेख किया गया है। तो हरियाणा का जो उल्लेख वो किसमें किया गया है? महाभारत काव्य में, ठीक है, महाभारत काव्य में हरियाणा का उल्लेख किया गया है। यह माना जाता है कि पांडु पिंडारा में डैश ने अपने पूर्वजों की पूजा अर्चना की थी। तो पांडु पिंडारा में दोस्तों पांडवों ने, ठीक है, पांडवों ने अपने पितरों की पूजा की थी, जो पितरदान वगैरह करते हों पांडु पिंडारा में किए थे। नेक्स्ट प्रश्न, कुरुक्षेत्र का प्राचीन नाम क्या था? तो कुरुक्षेत्र का प्राचीन नाम दोस्तों क्या था? थानेसर, ठीक है, थानेसर, अठारह का डी आंसर।
नेक्स्ट, ऋग्वेद में हरियाणा का नाम क्या था? तो ऋग्वेद में दोस्तों हरियाणा का नाम रजे हरियाणा था। ठीक है, ऋग्वैदिक काल में ऋग्वेद में जो नाम मिला हमारे क्षेत्र का हरियाणा का, वो क्या है? रजे हरियाणा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर बीस, महाभारत का मूल नाम क्या है? तो महाभारत का जो मूल नाम, असली नाम वो है जय संहिता। ठीक है, जय संहिता। नेक्स्ट प्रश्न नंबर इक्कीस, दस राजाओं की लड़ाई किस नदी के तट पर बताई जाती है, लड़ी गई थी? तो ये लड़ी गई थी रावी नदी के तट पर। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। और नेक्स्ट नंबर ट्वेंटी टू, पुरु वंश के शासक सुदास एवं दस राजाओं के संघ के मध्य किस नदी के तट पर एक युद्ध हुआ था जिससे दस राज्य युद्ध भी कहते हैं? उसको पुरुषणी नदी भी कहते हैं। ठीक है, तो पुरुषणी नदी के तट पर हुआ था दस राज्य युद्ध। और आज का लास्ट प्रश्न है, पंचविश ब्राह्मण में हरियाणा को किस नाम से संबोधित किया गया है? पंचविश एक क्या है, ग्रंथ है, और उसमें ब्राह्मण ग्रंथ है, तो उसमें किस नाम से लिखा गया है, क्या बताया गया है हरियाणा के बारे में? ब्रह्मवेदी। ठीक है, ब्रह्मवेदी के नाम से उसको बताया गया है। तो ये थे आज के तेईस महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएंगे। पसंद आते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.